बर्थडे पार्टी हो या फिर आप रेगुलर रोटी सब्जी खाने से बोर हो गए हैं तो आज बनाइए आप पाव भाजी। एक तो फटाफट बन जाती है, बहुत tasty बनती है, एकदम स्ट्रीट स्टाइल में बनाएंगे हम। घर पर बनाने का सबसे अच्छा फ़ायदा ये है ना कि हम बहुत साफ़ सफाई से बनाते हैं। स्ट्रीट में खाने से अच्छा है कि घर पर बनाएं, बढ़िया से बन जाता है और बच्चे भी आराम से बैठ कर घर में खा लेते हैं। न्यूट्रिशन भी बहुत होता है भाजी में। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। इसके लिए पैन में हम बटर गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल। तो बटर डालना ज़रूरी है, तेल ऑप्शनल है। तेल अगर नहीं भी डालेंगे चलेगा, लेकिन बटर ज़रूरी है पाव भाजी के लिए। इसे गर्म करेंगे और जैसे ये गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज, अदरक और लहसुन। तो देखिए मैंने ना अभी ट्रेंडिंग वीडियो देखा था, उसमें क्या कर किया था लोगों ने कि कुकर में बहुत सारे वेजिटेबल काट कर डाल दिए, उसे एक सीटी में पका लिया, फिर उसको मैश करके और यही बटर और प्याज अदरक लहसुन का तड़का दे दिया। तो ऐसा भी आप बना सकते हो अगर जल्दी में बनाना है तो, लेकिन मुझे लगता है इतना कोई टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है ऐसे भी बनाने में जैसे मैं बना रही हूँ। और सब्जियाँ जब बटर में पकती हैं तो उनका एक अलग फ्लेवर आता है, इसलिए हम स्ट्रीट स्टाइल में जो स्ट्रीट में खाते हैं ठेले पे या फिर किसी रेस्टोरेंट में, तो वो भी इसी तरीके से बनाते हैं, इसलिए उनका अच्छा फ्लेवर आता है। तो इसे हम पकेंगे, पहले अच्छे से पकाएंगे। प्याज थोड़ी सी पकनी ज़रूरी है, ऐसे कच्चे में मत डाल देना कुछ भी। तो जब ये पक जाएगी हल्की, मैंने डाला अभी इसमें हरी मिर्च, थोड़ा सा सौटे करें और डालेंगे अभी सब्जियां, जिसमें है बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई गाजर और बारीक कटी हुई गोभी। तो ये बारीक कटी हुई बारीक कटी हुई नहीं भी डालोगे चलेगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि सब्जियों को पकाने के बाद उसको हमको मैश करना ही पड़ता है पाव भाजी में। तो अगर मेरे पास तो चॉपर था तो मैंने फटाफट काट लिया, लेकिन अगर आपके पास चॉपर नहीं है, अगर आप चाकू से काट रहे हैं तो फिर आप बड़े-बड़े पीस में काट कर सकते, काट सकते हैं और उसे आप पकाएं बटर में, और जब वो पक कर सॉफ्ट हो जाएगा तो आप इसे मैश कर लेना। तो इसे अब अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए मैं बता देती हूँ इसमें कि पाव भाजी बनाने के लिए चार सब्जियां मेन हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें है प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर और आलू। बाकी सारी सब्जियां ऑप्शनल हैं, जैसे कि गोभी, मटर, गाजर, बीन्स, ये सारे ऑप्शनल हैं। तो अगर आपके पास हैं ये सारी सब्जियां तो डालिए, और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, चार सब्जियां होनी चाहिए जो मैंने मेन बताया है। अब इसमें नमक डालेंगे ताकि सब्जियां जल्दी पक जाए, और मैं इसे ढककर पका लेती हूँ धीमी आंच में, तो इससे वो जल्दी पक जाएगी सब्जी और टाइम भी नहीं लगेगा। तो देखिए ये पक गई है, चम्मच से ही अच्छे से मैं इसे मैश कर पा रही हूँ।
तो मैं इसमें पहले आलू भून लेते हैं। उबले हुए आलू डालेंगे हम। तो आलू ऐसे नहीं, अगर आलू को भी आप पका सकते हैं और फिर मैश कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा उबाल लिया था ताकि जल्दी पक जाए। आलू को पकने में टाइम लगता है और बारीक काटेंगे तो वो भी जल्दी पक जाएगा वैसे तो। तो इसे मैंने डाल लिया है। हाँ, उबले हुए आलू डाल रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हमें सिर्फ मिक्स करना है और टमाटर डाल लेना है, इसे भी बटर में पकाना ज़रूरी है। तो अगर आप आलू को भी बटर में पकाकर मैश करते हैं तो वो भी एक अच्छा आइडिया है। तो इसे हम पकने देंगे। साथ में कुछ मसाले डाल लीजिए आप, जिसमें है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च तो ऑप्शनल है, मतलब ये कलर के लिए अगर हम स्ट्रीट स्टाइल बना रहे हैं या रेस्टोरेंट टाइप बना रहे हैं तो हमको कलर भी तो दिखना चाहिए ना कि अच्छा कलर आना चाहिए, लाल कलर, इसलिए डाला है ये। बाकी ऑप्शनल है, अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाले को अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है। जब मसाले पक जाएंगे उसके बाद ही हम टमाटर डालेंगे, क्योंकि अगर हल्दी वगैरह जो हमने डाला है तो टमाटर डलने से वो कच्ची रह जाएगी, इसलिए पहले हल्दी को अच्छे से पका लीजिए, धनिया पाउडर को पका लीजिए, उसके बाद हम टमाटर डालेंगे। देखिए मैंने बटर और तेल कितना कम डाला है कि इसमें, नहीं तो आप बाहर खाते हैं ना तो बाहर तैरता हुआ दिखाई देता है बटर, और वो लोग भर भर के डालते हैं जैसे फ्री में मिलता हो। <laughs> तो देखिए ऐसे मैश करना ही पड़ता है, तो आप चाहे बड़े-बड़े पीस काट कर डालो, बारीक काटना ज़रूरी नहीं है। पाव भाजी में बटर ज़रूरी है, चार सब्जियां ज़रूरी है और उसे मैश करना ज़रूरी है। अब मैं इसे पोटैटो मैशर से इस तरीके से मैश कर लूँगी। अगर आपके पास ये नहीं है चम्मच से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से हो जाता है। सब्जियां तो बड़ी सॉफ्ट हो जाती हैं पकते पकते। तो इसे हमने अच्छे से मैश कर लिया एकदम, और मैश करने के बाद बढ़िया टेस्ट हो जाता है। और ये जो पाव भाजी में ये जो सब्जियां डलती है ना, जिसमें शिमला मिर्च है, आलू, टमाटर, प्याज, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इनका। अब सब पकने के बाद हमने डाला है टमाटर। टमाटर की आप प्यूरी भी डाल सकते हैं, मतलब पिसा हुआ टमाटर भी डाल सकते हैं, या बारीक कटा हुआ डाल लें मेरी तरह। अब दो चम्मच डालेंगे पाव भाजी मसाला, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से पकने देंगे टमाटर को। टमाटर को पकने के बाद मैं फिर से मैश करूँगी, क्योंकि मैंने टमाटर काट कर डाला है इसलिए मैश करना ज़रूरी है। अगर आप टमाटर की प्यूरी डालते हैं तो फिर मैश नहीं करोगे चलेगा। तो देखिए अच्छे से पक चुका है, टमाटर भी मस्त से पक चुका है। और इसमें हम डालेंगे अब पानी।
तो पानी देखिए, पानी डालकर मैं मिक्स कर रही हूँ। तो मैं दिखा दूँ, मिक्स होने के बाद जितना ये गाढ़ा है हमको उतना ही रखना है पाव भाजी को। थोड़ा सा और पकेगा, लेकिन ये हमको पकाना है, इसे लग कम से कम दस मिनट पकाना है, क्योंकि पानी डाला है ना तो उसका फ्लेवर चला जाता है सब्जी का, तो अच्छे से मिक्स हो जाए पानी में, अच्छे से फ्लेवर आ जाए, इसलिए हमें पकाना है। तो कम से कम इसे दस मिनट पकाएंगे। तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल देती हूँ, क्योंकि पकते पकते पानी कम हो जाएगा और ये गाढ़ी हो जाएगी। इसे पका लेते हैं अच्छे से। अब मैं डाल रही हूँ उबली हुई मटर। तो मटर को मैंने लास्ट में डाला, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं भूल गई थी। एक्चुअली मैंने इसे कुटने से, मतलब पिटने से बच, बचा लिया है, पीटा नहीं है। अम, क्या है ना कि सब्जियों में ये हरे हरे मटर के दाने दिखते हैं तो अच्छी दिखती है ये भा, भाजी, इसलिए मैंने बाद में इसे उबाल कर डाला है अलग से। आप इसे सब्जियों के साथ पकाकर मैश भी कर सकते हैं, बस मैंने इसे पिसने से बचा लिया है। तो अच्छे से इसे पका लेंगे। तो देखिए गाढ़ी भी होने लगी है, अच्छे से पक रही है, बढ़िया कलर भी आ गया है, टेस्ट भी आ गया है। लास्ट में गार्निश करना ना भूलें हरी धनिया पत्ती से। और अब गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अरे पाव भजा, पाव तो बनाना भूल ही गए, वही तो ज़रूरी है, भाजी तो बना लिए। तो अब पाव बनाते हैं। पाव बनाने के लिए पाव को ऐसे बीच से कट करेंगे, उसमें दोनों साइड पे बटर लगाएंगे और आपने जो भाजी बनाया हो ना उसको भी एक लेयर ऐसे लगा सकते हो बटर के साथ। और कुछ लोग तो ये पाव भाजी मसाला होता है ना उसको भी स्प्रिंकल करके रोस्ट करते हैं, तो आपको जैसा करना, मैंने सिंपल सा रोस्ट किया है। रोस्ट तेज़ फ्लेम पे करना है और अच्छा सा ऊपर ऊपर से क्रिस्पी टाइप का हो जाए वैसा करिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। जब सर्व करें तो प्याज और नींबू रखना ना भूलें, ऊपर से बटर डालना ना भूलें। बहुत ही tasty लग लगेगा ये, बना कर देखिए, बहुत ही पसंद आएगा। पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा है, बनाने के बाद ज़रूर कीजिएगा कमेंट। Bye, thank you.